मैं यहाँ पर सम्विधान की अच्छाईयां गिनाने नहीं जाओंगा क्योंकि मुझे लगता है कि सम्विधान कितना भी अच्छा क्यों नहों वो अंतत्य बुरा साबित होगा अगर उसे इस्तिमाल मिलाने वाले लोग बुरे होगी और सम्विधान कितना भी बुरा क्यों नहों वो अंतत्य अच्छा साबित होगा अगर उसे इस्तिमाल मिलाने वाले लोग अच्छे होगी इसलिए जनता और उसके राजनीतिक दलों की भूमिका को संदर्व में लाए बिना सम्विधान पर कोई भी निर्ड़े देना या कोई भी टिपणी करना मेरे विचार में गर्थो गन्यवाद सर मैं ड्राफ्टिंग कमिटी द्वारा निश्चित की हुई सम्विधान की रूप रेखा को प्रस्तुत करता हूँ और निवेदन करता हूँ कि इस पर विचार किया जाए राष्ट्रपती महोदे सर मैं ये सदन में उपसित उन लोगों में से एक हूँ जो जानते है कि इस सम्विधान का मसोदा तयार करने में ड्राफ्टर अमबेट करने कितनी मेहनत और लगन खर्च की है शायद सदन को पता हो कि उसके द्वारा मनोनित साथ सदस्यों में से एक ने इस्तिफा दे दिया और उसकी जगर किसी और को नहीं लिया गया एक सदस्य थे अमेरिका में तो उनकी जगव भी खाली रही और एक और सदस्य अपने कुछ कामों में राज्य के कामों में व्यस्त रहे इसलिए उनकी जगव भी खाली रही ये क्या दो सदस्य दिल्ली के बाहर थे और शायद सेहत की वज़र से शामिल नहो सके इसलिए आखिर में हुआ यूँ के मसोधा तयार करने का सारा भार आ पड़ा डॉक्तर अम्बेटर पर आओर मुझे कोई शक नहीं कि हम सब उनके अनुगहित है मुझे जो भी श्रेय दिया जा रहा है वो मेरे अकेले का नहीं है इसका कुछ हिस्सा जाता है सर बियन राव को जो कि हमारी इस सभा के समवधान एक सलाहकार है जिन्होंने ड्राफ्टिंग कमिटी के विचार करने के लिए समवधान का कच्छा मसादा तयार किया इस श्रेय का कुछ हिस्सा उस ड्राफ्टिंग कमिटी के सदस्यों को क्लिबसागी बनाले, तुया बनाब बनाब